भाद्रपद शुक्ल नवमी से लेके सुखदेव Goswami ने कथा प्रारंभ की थी। सबसे पहली कथा महाराज परीक्षित को, और वो स्थान था सुखताल, गंगा के तट पे। तो आज वो पूर्ण हुआ और एक तरह से कह सकते हैं परीक्षित महाराज आज उद्धार हुए। सातवां दिन भागवत पूर्ण हुआ और महाराज परीक्षित का उद्धार भी। तो इसलिए भाद्र पूर्णिमा के दिन Srimad भागवत की पूजा होती है और आरती होती है जगह जगह पे। इस्कॉन में विश्वव्यापी Srimad भागवत की वितरण खूब जोर शोर से होता है। आपने सुना ही होगा, कुछ दिन पहले पूज्य गोपाल Krishna Goswami महाराज ने एक वीडियो रिलीज किए थे जिसमें वो भाद्र पूर्णिमा का महत्व और भागवत डिस्ट्रीब्यूशन का महत्व के बारे में बताते हैं। तो भागवत का वितरण खूब होता है। मंदिरों में 20%, 30%, 40%, 50% फ्री में यहाँ तक कि भागवत का वितरण किया जाता है। महत्व ये है कि आज के दिन अगर कोई Srimad Bhagavatam किसी और को, भक्त को, साधु संत को देते हैं तो उसका बहुत सद्गति होता है, भगवान के धाम को इत्यादि प्राप्त होते हैं। तो ये तो बहुत ही महत्वपूर्ण दिन है। इसके अलावा परम भगवान श्री गौर सुंदर के बड़े भाई श्री विश्वरूप जी आज के दिन संन्यास ग्रहण किए थे। बहुत ही कम आयु में, 16 साल के ही थे, घर छोड़ दिए और ऐसे घूमते घूमते पंढरपुर में, जानते हैं महाराष्ट्र में पंढरपुर, पंढरपुर में जाके वो संन्यास ग्रहण किए थे। आदि शंकराचार्य पाद के अनुयायी में से एक सन्यासी, उनके, उनसे वो संन्यास ग्रहण किए थे। और हम सब इस्कॉन के भक्तों के लिए आज का दिन बहुत ही महत्वपूर्ण है कि हमारे परम आराध्य प्रातस्मरणीय श्री Srimad founder Acharya his divine grace Abhay Charanaravinda Bhakti Vedanta Swami Srila Prabhupada ji संन्यास ग्रहण किए थे। तो प्रसंग इस प्रकार से है कि 1950 में ही Prabhupada जी ने गृहत्याग करके प्राय सन्यासी के तरह ही रहने लगे। अपना घर परिवार से बिल्कुल नाता एक तरह से कुछ था ही नहीं।
और वो उन्नीस सौ उनसठ में जब संन्यास लिए आज के दिन 1959 में, तो उससे नौ साल पहले ही वो गृह त्याग करके एक प्रचारक के तरह वो प्रचार करते थे, प्रयास करते थे अलग-अलग जगह में प्रचार करने के लिए। उसी दौरान झांसी में आप सब जानते ही हैं प्रयास किए थे, लीग ऑफ डिवोटीज ऐसे। लेकिन नाम था अभय चरणारविंद Das, अभय बाबू, तो इस नाम से वो प्रसिद्ध थे। तो एक बार अब पॉइंट की बात करते हैं हम। Bhaktisiddhanta सरस्वती ठाकुर पाद का तिरोभाव महोत्सव था। आपको स्मरण होगा Bhaktisiddhanta सरस्वती ठाकुर Prabhupada का तिरोभाव कब हुआ था? ईयर एंडिंग में हुआ था, याद रखने के लिए आसान है, जब थर्टी फर्स्ट दिसंबर। तो उस दिन Prabhupada जी को बहुत याद आए उनके गुरु महाराज Bhaktisiddhanta सरस्वती Prabhupada, और वो बहुत स्मरण करने लगे सारे सारे। नाइनटीन ट्वेंटी कब मिले थे? Nineteen twenty two, twenty two, nineteen twenty two से लेके फिर थर्टी टू में इनिशिएशन हुआ, थर्टी टू ना थर्टी थ्री। तो ये सारी घटनाओं को वो एक के बाद एक क्रम अनुसार क्रम से वो सब याद कर रहे थे और बहुत मतलब भाव विभोर हो गए थे उस दिन। तो कैसे वो मिले थे सबसे पहले, उसके बाद जहाँ जहाँ उनका इंटरेक्शन हुआ वो सब सब बातें उनको याद आ रहे थे। दीक्षा के समय जब नाम दीक्षा गायत्री दीक्षा एक साथ ही लिए थे, प्रयागराज में जो मंदिर है वहाँ उन्होंने लिया था, इलाहाबाद में, वो सारे घटनाओं को वो स्मरण कर रहे थे। जहाँ जहाँ जब जब अपने गुरु महाराज से मिले थे वो सारे घटनाओं को वो स्मरण कर रहे थे। Vrindavan में Radha कुंड में विशेष करके जब वो ब्रजमंडल परिक्रमा में आए थे अभय और Bhaktisiddhanta सरस्वती Prabhupada से मिले थे, सारे घटनाओं को उनको एक फ्लश की तरह, एक मूवी की तरह उनके सामने आ रहा था वो। और Radha कुंड में जो विश्व प्रसिद्ध इंस्ट्रक्शन दिए थे उसको भी वो स्मरण कर रहे थे। विशेष करके उनकी बहुत तीव्र इच्छा थी कि अंग्रेजी भाषा में प्रचार करना, जो उनके गुरु महाराज ने उनको कहा था, उसको वो बार बार याद कर रहे थे कि ऐसा कब समय आएगा कि I will preach in English.
और इंग्लिश में प्रीचिंग करने के लिए इंग्लिश देश में जाना पड़ेगा, मतलब विदेश कब जाऊं और इंग्लिश भाषा में कब प्रचार करूं। और पुस्तकों का लिखना, पहले तो वो पत्रिकाएं लिखते थे, उसके बाद प्रेरणा प्राप्त हुए तो ग्रंथ लिखना शुरू किए। तो ये सब वो एक के बाद एक के बाद एक सब स्मरण आ रहा था उनको, सारी घटनाएं। इस संदर्भ में हम आपको एक बात कहना चाहते हैं कि हमने श्रील प्रभुपाद जी के वरिष्ठ शिष्य और शिष्याओं से vrindavan मंदिर में कुछ सुने थे, तो आप सबके सामने थोड़ा व्यक्त करना चाहते हैं। वो ये है कि प्राय हम सुनते हैं कि प्रभुपाद जी को आदेश था कि आप अंग्रेजी आप अंग्रेजी भाषा जानते हो, अंग्रेजी भाषा में प्रचार करो और विदेश जाके इस संदेश को फैलाओ। लेकिन साथ ही साथ Bhaktisiddhanta सरस्वती प्रभुपाद ने अभय के अलावा अनेक भक्तों को बोले थे वो। ये इंस्ट्रक्शन केवल अभय के लिए नहीं था, अनेक भक्तों को। और इसका प्रमाण क्या है कि इसलिए तो उन्होंने जो भी है दो तीन महाराज, बॉन महाराज आदि, इनको यूरोप भेजे थे। इसका अर्थ है Bhaktisiddhanta सरस्वती प्रभुपाद वो सबको, मतलब सबको मतलब जिनको भी प्रभुपाद के अलावा अनेक भक्तों को वो इंस्ट्रक्शन दिए थे। उसमें से एक घटना आपको बताता हूँ, मुंबई गौड़ीय मठ की घटना। मुंबई में गौड़ीय मठ का प्रचार प्रसार हो रहा था, मंदिर बन रहा था, मंदिर बन के उद्घाटन होने वाला था। तो और उस पूरे कार्यक्रम में, मैंने कहने का अर्थ है कि फंड रेजिंग से कर, करने से लेके, जरा सुनिए, <laughs> फंड रेजिंग करने से लेके मैनेजमेंट करना, सब कुछ, मंदिर की व्यवस्था और कैसे उद्घाटन, सम, Temple इनॉग्रेशन कैसे होगा, गुरु महाराज इसमें आएंगे तो उनका कैसे, ये सारा का सारा कार्य जो लोकल ब्रह्मचारी थे, इतने पढ़े लिखे नहीं थे, वो सब कर तो रहे थे, लेकिन under the guidance of Abhay. तो अभय की जो प्रतिभा फले न पर, शुरू से ही, मॉर्निंग शो द डे कहते हैं ना, तो शुरू से ही उनके पास ये प्रतिभा थी, दक्ष थे, एक्सपर्ट थे हर काम में। ऐसा नहीं कि सिर्फ प्रवचन देना ही जानते हैं, एवरीथिंग, हर फील्ड में वो एक्सपर्ट थे, एक यूनिक पर्सनालिटी थे। Krishna पृष्ठाय, Krishna के इतने प्रिय थे। तो सारा का सारा कार्य अभय, और अभय फंड रेजिंग में एक नंबर थे। कुछ झलक आप परम पूज्य भक्तिचारु महाराज के अभय चरण सीरियल में देख सकते हैं, कैसे वो लोगों को कल्टीवेट करते थे, लोगों को जाके मिलते थे और फंड रेज करते थे। तो आइए, सम, वो समय आ गया जब मुंबई गौड़ीय मठ का उद्घाटन का समय हुआ। तो मुंबई गौड़ीय मठ का उद्घाटन के समय Bhaktisiddhanta सरस्वती प्रभुपाद आए थे और बहुत बड़ा उत्सव हुआ था, सब लोग अपने अपने सेवा में व्यस्त थे।
तो अभय तो थे ही, सारा का सारा कार्य उन्होंने देखा। Temple इनॉग्रेशन हो रहा है, आप कल्पना कर सकते हैं कितनी बड़ी मैनेजमेंट है, कितना बड़ा व्यवस्था है, जिम्मेदारी है। गेस्ट आएंगे, गुरु महाराज आ रहे हैं, सारे भक्त आ रहे हैं, ऐसे ऐसे। तो Bhaktisiddhanta सरस्वती Prabhupada आए और सेरेमनी बहुत भव्य तरीके से हुआ, बहुत अच्छा हुआ। और Bhaktisiddhanta सरस्वती Prabhupada एक उनके ब्रह्मचारी शिष्य थे जिनका नाम मुझे स्मरण नहीं आ रहा है, उनको अपने कमरे में बुलाए। उनको बोले, क्योंकि वो अधिकारी थे, अध्यक्ष टाइप के थे। Prabhupada वाज नॉट प्रेसिडेंट, मतलब अभय वाज नॉट प्रेसिडेंट, और he was doing everything behind the scene, पर्दे के पीछे सारा कार्य वही करते थे। तो अभय Bhaktisiddhanta सरस्वती Prabhupada उस ब्रह्मचारी शिष्य को बुलाए और कहे कि देखो, मैं चाहता हूँ कि तुम मेरे एक आदेश का पालन करो कि अभी तो मुंबई का गौड़ीय मठ भी हो गया, स्थापना हो गया, तुम्हारी जिम्मेदारी भी पूरी हो गई, अभी तुम क्या करो कि अंग्रेजी में प्रचार करना सीखो और मैं चाहता हूँ तुम विदेश जाके प्रचार करो। इतना सुनते ही लगता है उसके पैरों के नीचे से जमीन खिसक गई, भयभीत हो गया वो एकदम। गुरु महाराज क्या कह रहे हैं, मैं जिसको ठीक से हिंदी भी नहीं आता है, माता जी आया था बोलते हैं, वो बंगाली बोलने वाला, आई थी नहीं बोलते हैं, और वो अंग्रेजी भाषा में प्रचार करके विदेश में जाके प्रचार करेंगे। वो सुनते ही वो कांप गए एकदम। तो वो एकदम रोने लगे, गुरु महाराज, गुरु महाराज का इंस्ट्रक्शन है, क्या करेंगे, नहीं तो फिर तीसरा नंबर अपराध है, गुरु अवज्ञा, किसी को भी लगता है। तो वो एकदम रोने लगे, गिड़गिड़ाने लगे और चरणों में गिर गए, गुरु महाराज आप मुझे इतना बड़ा इंस्ट्रक्शन मत दीजिए, इतना बड़ा उपदेश मत दीजिए, मैं मैं नहीं कर पाऊंगा इसको। तो Bhaktisiddhanta Prabhupada बोले क्यों ऐसा क्यों भयभीत हो, पसीना क्यों छूट रहा है तुम्हें, इतना क्यों भयभीत हो रहे हो? तो उन्होंने कहा कि वो जो ब्रह्मचारी शिष्य थे, उन्होंने कहा कि गुरु महाराज सबसे पहले तो मुझे अंग्रेजी नहीं आता है, मुझे हिंदी भी ठीक से नहीं आता है, आपने मुंबई का प्रेसिडेंट बना दिया, मैं बंगाली ही जानता हूँ। और दूसरी बात यह है कि अंग्रेजी सीखना, सीख के विदेश में जाना, प्रचार करना, मैं तो मुंबई में ही कहीं छोड़ देंगे तो खो जाऊंगा, मंदिर में नहीं आ पाऊंगा। मुंबई भी कोई कम नहीं है ना, कोई दादर स्टेशन इतना बड़ा है कि वो को, को, कोई ना कोई खो जाएगा वहाँ, ईस्टर्न और सेंट्रल रेलवे में पता ही नहीं चलेगा, है कि नहीं? तो जो मुंबई जाते हैं वो जानते होंगे कितना भीड़ भाड़ है। तो मैं मुंबई में खो जाऊंगा, आप कह रहे हैं कि विदेश जाके प्रचार करने के लिए मुझसे नहीं होगा। और तीसरी बात गुरु महाराज, मैं आपसे बहुत अटैच हूँ, मैं आपके बिना, आप छोड़ के, आपसे दूर रह के मैं सात समंदर पार नहीं जा सकता, कृपया मुझे क्षमा कीजिए, ये आदेश को वापस लीजिए, मैं ये कर नहीं पाऊँगा। एकदम लिटरली ही वाज क्राइंग, रोने लगे और चरणों में गिर गए। तो इसके बाद फिर <laughs> Bhaktisiddhanta सरस्वती Prabhupada, अच्छा ठीक है ठीक है, थोड़ा शांत हो जाओ, इतना भयभीत मत हो। तो फिर उन्होंने क्या कहा, वो ब्रह्मचारी Prabhupada गुरु महाराज, अभय, ये जो भी आप देख रहे हैं, जो हमारा मुंबई का गौड़िया मठ मंदिर है, इसका सारा ईंट का ईंट, एक से एक जितना भी सब कार्य है, फंड रेजिंग से लेके पूरी तरह से इनागुरेशन की मैनेजमेंट करना, everything was done by Abhay. तो हम आपसे ये कहते हैं कि आप अभय को बोलिए कि वो अंग्रेजी भाषा में, वो अंग्रेजी भाषा जानते हैं और प्रचार करें विदेश में जाके। तो Bhaktisiddhanta सरस्वती Prabhupada हंसने लगे। देखो गुरु महाराज हंस रहे हैं, इस हंसी के पीछे एक बड़ा रहस्य है। मैंने कहने का थे, गुरु Bhaktisiddhanta सरस्वती महाराज ये चाहते हैं at right time he will do, सही समय पे ये कार्य करेंगे वो। मतलब Bhaktisiddhanta सरस्वती Prabhupada के मन में पहले से ही ये इच्छा थी और उन्होंने बोल भी दिया था, जैसे इनको बोले और और लोगों को बोले, वैसे Prabhupada जी को बोल दिए थे अभय बाबू को, ये इंस्ट्रक्शन उनको मिल चुका था। लेकिन Bhaktisiddhanta सरस्वती Prabhupada चाहते थे, अब जब उन्होंने कहा कि इनको मुंबई मंदिर का प्रेसिडेंट बनाओ, मुंबई गौड़ीय मठ का, मना किए सरस्वती Prabhupada ने, नहीं उसको रहने दो, सही समय पे सही कार्य करेगा वो। ये बहुत पहले की बात है, मैं कब कह रहा हूँ, जब Bhaktisiddhanta सरस्वती Prabhupada धरती पे थे उस समय। तो ये एक तत्कालीन घटना है कि इंस्ट्रक्शन जो है सबको मिला था, है ना। तो सबको मतलब कुछ गिने चुने भक्तों को मिला था, उसमें से अभय एक थे। तो लेकिन देखिए, मैं कहने का अर्थ है कि इंस्ट्रक्शन गुरु महाराज कई लोगों को देते हैं, लेकिन अभय ने ले लिया। आप शब्दों को समझ रहे ना, समन टूक इट, हृदय से ले लिया। इंस्ट्रक्शन तो कई लोगों को मिला था और कई लोग प्रयास भी किए थे और कुछ लोग असफल हुए थे, लेकिन अभय ने इसको ले लिया। ये बहुत बड़ी बात है। गुरु महाराज इंस्ट्रक्शन इन जनरल सबको देते हैं अपने शिष्यों को, लेकिन कोई शिष्य सिंसियर डिसाइपल है ना, वो उसको पर्सनली ले लेता है और सौभाग्य से पर्सनली कुछ गुरु महाराज बोल भी देते हैं। इस तरह से वो ले लिए थे अभय ने। तो ऐसे इसके बाद फिर वो बहुत पहले की घटना मैंने बताया इस संदर्भ में कि Prabhupada जी को इंस्ट्रक्शन जो मिला था और भक्तों को भी मिला था। उसके बाद फिर चलिए फिर 1950 में चलते हैं।
वो सब नौ साल तक Prabhupada जी ने खूब प्रचार किया। तो जिस दिन Bhaktisiddhanta सरस्वती Prabhupada का तिरोभाव था, उस दिन ये सारी घटनाएं जो मैं आपको बोला ना, अलग अलग घटना, ये रिफ्लेक्ट हो रहा था। हाँ, वो Prabhupada जी के दिमाग में ये सब चल रहा था। और क्या उनके मन में चल रहा था कि आंखों देखी घटनाएं, आंखों के सामने, नज़रों के सामने हमारे गुरु महाराज का इतना बड़ा मैंशन, मिशन, गौड़िया मठ स्प्लिट हो गया, टुकड़े टुकड़े हो गए, अलग अलग जो सन्यासी हैं फाइट करने लगे, बहुत बड़े बड़े कोर्ट केस होने लगे, लीगल कोर्ट केस, और फाइट हुआ और सब अलग अलग Mathura में, बंगाल में, कोलकाता में, अलग अलग जगह सब हो गए। तो ये उनको बहुत दुख लग रहा था कि हमारे गुरु महाराज क्या चाहते थे और क्या हो गया ऐसे। अब वो कुछ कर भी नहीं सकते थे क्योंकि वो गृहस्थ से वानप्रस्थ में आए हुए थे और वानप्रस्थ में संन्यास की तरफ उनका था, लेकिन वो कहते हैं ना एक गट्स होना, एक गट्स तो था ही, लेकिन कहेंगे कि एक स्पिरिट जो चाहिए, वो पुश जो चाहिए, वो, वो थोड़ा मिल नहीं रहा था। रह रह के Bhaktisiddhanta सरस्वती Prabhupada सपने में आके ये देते थे, लेकिन उस दिन जब उनकी जो तिरोभाव उत्सव था, जब Prabhupada जी अपने गुरु महाराज को बहुत याद किए और फोटो के सामने सारे घटनाओं को स्मरण करके रो रहे थे, तो सपने में आए Bhaktisiddhanta सरस्वती Prabhupada. Prabhupada लिखते हैं, माने सस्वरूप Das Goswami लीलामृत में लिखते हैं कि लंबे चौड़े जैसे दिखते हैं Bhaktisiddhanta सरस्वती Prabhupada, इफल्जेंट सन्यासी, त्रिदंड लिए हुए हैं और गेरुए वस्त्र धारण किए हैं, चमकीला शरीर, बढ़िया से गोल चश्मा डाल के एकदम, और अभय के सपने में आते हैं। और उस समय भी कहते हैं, अभय संन्यास के बिना कुछ नहीं है संभव, तुम्हारा जो भी मन की इच्छा है और मैंने तुमको जो भी कहा है, बिना संन्यास के कुछ नहीं कर पाओगे। कब तक ऐसे अभय बाबू <laughs> स्थिति में रहोगे? कोई बात को वैल्यू नहीं देगा। यू मस्ट टेक संन्यास। संन्यास लेने से ही पूरा आपके जो मिशन है वो होगा और आपके बात का वजन रहेगा। आप जो भी बोलोगे सब उसको स्वीकार करेंगे। इस बार तो Bhaktisiddhanta सरस्वती Prabhupada ऐसा लगा कि वो लेने ही बस आए हैं। इस पूरा पूरा दिव्य शरीर जो है उनका बपू, वो अभय के सपने में प्रकट हो गया। और वो जैसे मानो गुरु महाराज अभी कह रहे हैं चलो संन्यास संन्यास लो ऐसे। और जब जब ऐसा होता तो Prabhupada एकदम थोड़े से अपेरेंटली भयभीत और पसीना छूटता था। गुरु महाराज बार बार कई अलग अलग इंडिकेट कर रहे हैं दूसरे व्यक्तियों से, खुद हो सपने में आके ऐसे अलग अलग तरह से, उनके सीनियर गॉड ब्रदर्स से भी ऐसे अलग अलग। तब Prabhupada जी ने ठान लिया, फिर सोचने लगे Chaitanya महाप्रभु ने संन्यास क्यों लिया, रामानुजाचार्य ने संन्यास क्यों लिया, शंकराचार्य ने संन्यास क्यों लिया, Bhaktisiddhanta सरस्वती Prabhupada ने संन्यास क्यों लिया।
और संन्यास लेने ही मिशन सक्सेस होता है। और कहे कि Bhaktisiddhanta सरस्वती Prabhupada मेरे गुरु महाराज ने संन्यास लेके एक मिशन स्थापन किया। अगर किसी को जगत गुरु बनना है या युगाचार्य बनना है, मिशन स्थापन करना है, तो उसको संन्यास लेना ही पड़ेगा। Chaitanya महाप्रभु के बारे में Prabhupada रिफ्लेक्ट कर रहे हैं, याद कर रहे हैं, कैसे कि कोई उनके बात को गंभीरता से नहीं लेते थे। नवद्वीप के खुद जो विद्यार्थी थे वो सब उनको क्रिटिसाइज करते थे निमाई को। लेकिन देखिए संन्यास लेने के बाद जिन रास्ते से निमाई जाते थे, Chaitanya श्री Krishna Chaitanya, उस चरणों के धूल को लेने के लिए लोग उमड़ पड़ते थे और वहाँ गड्ढा हो जाता था। क्या होता था? केवल चरण धूल लेने के लिए गड्ढे हो जाते थे जिस रास्ते से महाप्रभु गुजरते थे। पागल की तरह पढ़िए Chaitanya भागवत, हजारों की संख्या में भक्त जाते थे। ऐसा क्यों संभव हुआ? संन्यास, संन्यास लेना आवश्यक था। तो ये सब बातें अभय याद कर रहे थे। तब उनके मन में वो प्रेरणा आई। उन्होंने सबसे पहले सोचा मैं किसको अप्रोच करूं, किसको बोलूं मैं। तब उनको याद आया हमारे गुरु महाराज का सेंट्रल हेडक्वार्टर था कोलकाता, कलकत्ता, और वहाँ अभी मतलब उस समय क्या था, Chaitanya मठ बाय दी देन कुंज बिहारी Prabhu, जिनका नाम हुआ था भक्ति विलास तीर्थ महाराज, जिनका संन्यास नाम था हिज होलीनेस भक्ति विलास तीर्थ महाराज। वो Bhaktisiddhanta सरस्वती ठाकुर के बाद उस जो मठ के वो, वो मेन थे, और उन्होंने लीगली कोर्ट केस में सब कुछ जो भी झमेला हुआ उसमें उन्होंने लीगली प्रूव कर लिया कि गुरु महाराज के बाद ये जो प्रॉपर्टी का मालिक वही है, महंत जो भी कहें वो, और उनके शिष्य लोग उस मठ को संभाल रहे थे। बाकी जो उनके गॉड ब्रदर अलग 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 स्थान में सब आ गए थे, कोई Mathura में, कोई vrindavan में, अलग अलग स्थान पे। तो उन्होंने सोचा इनको अप्रोच करता हूँ। तो Prabhupada ने लेटर लिखा, माने अभय ने लेटर लिखा भक्ति विलास तीर्थ महाराज को कि महाराज दंडवत प्रणाम, और मेरा आपसे आग्रह है कि मुझे आप सहायता कीजिए। उसमें दो तीन पॉइंट था। पहला कि मैं किताबों को छापना चाहता हूँ। मैंने, मैंने बहुत सारे लिखे, बुक्स लिखे हैं गुरु महाराज के आदेश से, उसको मैं छापना चाहता हूँ। दूसरा, मुझे संन्यास चाहिए। तीसरा, मैं विदेश में जाके प्रचार करना चाहता हूँ, क्या आप इसमें मुझे मदद कर सकते हैं क्या? ऐसा कह के उन्होंने पत्र लिखा भक्ति विलास तीर्थ महाराज को।
और भी कुछ लिखे ऐसे। तो उनका फिर रिप्लाई क्या आया भक्ति विलास तीर्थ महाराज, एक्चुअली उस समय परिस्थिति भी ऐसी थी, सब अपने अपने मठ को संभालने में ही लगे थे और फंड्स जो है बहुत ही कम था, क्योंकि स्प्लिट हो गया तो आप समझ सकते हैं फंड्स भी ऐसे मैनिपुलेट हो जाता है, तो वो सब हो गया था। तो Chaitanya मठ में भक्ति विलास तीर्थ महाराज के पास पैसे भी इतने नहीं थे। तो उन्होंने क्या रिप्लाई दिया कि अभय, सबसे पहली बात तो मैं कहूँ कि आप हमारे मठ में ज्वाइन हो जाओ, पहली बात है। इसका कारण भी बताता हूँ, सुनो। जब तक आप किसी इंस्टीट्यूशन के नहीं होगे तो तुम्हारे प्रचार का कोई अर्थ नहीं है, कोई वैल्यू नहीं है। क्योंकि तुम प्रचार करोगे तो लोग बोले, कहाँ से आए भाई, कौन से मंदिर से आए, कौन से मठ से आए, कौन इस्कॉन से या किसी दूसरे से। जब तक तुम किसी संस्था के साथ संश्लिष्ट नहीं होगे तो तुम्हारा प्रचार का वैल्यू नहीं, तुम्हारी बात कोई नहीं सुनेगा। इसलिए मैं कहता हूँ हमारे मठ में ज्वाइन हो जाओ। और देखिए, अभय ऐसा प्रतिभावान व्यक्ति थे, प्रत्येक गुरु भाई उनके चाहते थे कि वो हमारे मठ में ज्वाइन हो जाए, क्योंकि क्रेडिट है ना, इतने बड़े प्रतिभावान व्यक्ति थे। तो पहला पॉइंट तो ये बताया कि तुम हमारे मठ में ज्वाइन हो जाओ। अच्छा, दूसरा है कि तुम कह रहे हो कि तुम्हारे, तुमने जो कुछ किताबें लिखे हैं उसको छापने की बात है। तुमने जो भी किताब लिखी, देखिए हमारा सबसे पहला प्रायोरिटी है षड संदर्भ का प्रिंट करना, वेदांत का जो षड दर्शन है उसको भी हम बुक फॉर्म में छापना चाहते हैं। ये लिख रहे हैं भक्ति विलास तीर्थ महाराज, ये सबको हम पहले प्रायोरिटी देते हैं कि षड संदर्भ का बुक फॉर्म में आना और दर्शन शास्त्र इत्यादि इस सबको बुक फॉर्म में आना, ये सब हम प्रिंट करेंगे, करने वाले हैं। इसके अलावा उसके बाद हमारा एडिटोरियल बोर्ड है, वो तुम्हारे मैन्युस्क्रिप्ट को देखेंगे, है ना, पांडुलिपि कहते हैं ना धृतात्मा प्रभु, पांडुलिपि, प्रभु जी का पांडुलिपि चेक करते हैं तो याद आ गया थोड़ा। तो जो पांडुलिपि है मैन्युस्क्रिप्ट, वो हम देखेंगे। उसके बाद हमारा एडिटोरियल बोर्ड निर्णय लेंगे, डिसाइड करेंगे कि ये अभी हम किस, कौन सा भाग इसमें से प्रिंट करने लायक है और कितना प्रिंट कर सकते हैं, ये सब हम डिसाइड करेंगे, निर्णय करेंगे, फिर आपको बताएंगे। दो पॉइंट हो गया। रही बात तीसरी विदेश जाने की, तो उन्होंने कहा कि विदेश जाने के लिए फंड्स स्पॉन्सर करना हमारे पास अभी नहीं है। अभी अपना खुद का मठ चलाना मुश्किल हो रहा है और विदेश कहाँ से भेजेंगे। विदेश जाने के लिए <laughs> हमारे पास, तुमको विदेश भेजने के लिए हमारे पास इतना भी पैसे नहीं है, कोई ऐसा व्यवस्था भी नहीं है।
और थोड़ा सा एक्सपीरियंस भी हुआ है विदेश जाके, आप सब जानते हैं जो और गॉड ब्रदर्स गए हैं और इतने सफलता भी नहीं हुआ है, लौटे हैं, तो कॉन्फिडेंट नहीं आ रहा था भक्ति विलास तीर्थ महाराज, ये एक गृहस्थ है और ये अभी अभी वानप्रस्थ में, इतने बड़े बड़े सन्यासी रिटर्न हुए हैं, तो ये जाके क्या करेगा। किसी को विदेश भेजना मतलब थोड़ा कॉन्फिडेंट भी होना चाहिए ना किसी को फैसिलिटी देने के लिए। तो इस प्रकार से दो तीन ऐसे आंसर दिए, लेकिन उस आंसर को सुन के Prabhupada जी को जचा नहीं। इसका कारण ये है, Prabhupada जी को क्यों जचा नहीं, मतलब अभय को क्यों जचा नहीं, कि अभय वो बहुत ही डिटरमाइंड थे कि मुझे, मेरे लिए गुरु महाराज का आदेश प्रायोरिटी है। अगर मैं किसी मठ में जाके ज्वाइन हो जाता हूँ, हाँ ज़रूर वो करेंगे, लेकिन कब करेंगे, अब मेरा एज भी इतना हो गया है, कब करेंगे, मुझे संन्यास देंगे, कब देंगे, मेरा बुक प्रिंट कब करेंगे, मुझे विदेश भेजेंगे, कब भेजेंगे, क्या उतने दिन तक मैं जीवित रहूंगा? Prabhupada वाज क्वाइट ओल्डर, बहुत आयु भी हो गया था। तो उनको उनकी बात को थोड़ा सा हृदय को लगा नहीं कि अभय को लगा कि ये सब बहुत मतलब जैसे मानो कि ढकेल ना हो, दीर्घसूती जैसा बात है, और और जैसे प्रोकास्टिनेटिंग कहते हैं ना, प्रोकास्टिनेशन, तो वो वो बात है, हाँ करेंगे करेंगे बाद में हो जाएगा, अब एक, एक बार आ जाओ, ज्वाइन हो जाओ, ये सब करेंगे। और उनका अपना फायदा था कि अभय अगर हमारे सेंटर में आ जाएंगे तो ये तो बहुत बड़ा अच्छा ब्रिलियंट है, राइटर है, सब कुछ है, हमारा नाम श्रेय का हो, जो होगा कि Chaitanya मठ से गया है। देखो कहाँ से गया, विदेश, Chaitanya मठ से गया। किसका बुक है? Chaitanya मठ से बुक है। संन्यास कहाँ से लिया? Chaitanya मठ से लिया। ये भी एक क्रेडिट होता है ना, कोई भी होनहार व्यक्ति अगर किसी मठ में आता है तो। तो इस प्रकार से तो Prabhupada जी को कहते हैं ना सेंस हो गया, भाप लिए कि अभय को ऐसा लगा कि ये सब अपने ही स्वार्थ में है, लेकिन मेरा जो मिशन है वो नहीं हो पा रहा, हो पाएगा। तो फिर उन्होंने और सोचा कि अब क्या करें, और कोई है जो मुझे इस प्रोसेस में और थोड़ा क्विकली जो कर पाए। तो फिर उन्होंने याद किया आपके भक्ति प्रज्ञान केशव महाराज को, सेकंड ऑप्शन जो Mathura में थे। आज भी हम देखते हैं ना Mathura में केशव जी गौड़ीय मठ, तो महाराज वहीं थे, भक्ति प्रज्ञान केशव महाराज। तो उन्होंने उनको पत्र लिखा। जैसे ही भक्ति प्रज्ञान केशव महाराज ने उनको मतलब प्रभु अभय का पत्र मिला, अभय का संदेश मिला, तो ऐसा वो बोले मानो मैं तो तुमको पहले ही बोल रहा था। He was very much enthusiastic Keshav Maharaj, मैं तो तुमको पहले ही पहले से ही कह रहा था तुमको संन्यास लेना चाहिए, और एक दो बार बोल भी चुके थे, मैंने ऐसे अलग अलग। और अभय का Mathura गौड़ीय मठ के साथ संबंध भी बड़ा गहरा है, याद कीजिए क्यों, कौन से किस कारण के वजह से गहरा है?
एग्जैक्टली श्री श्री Radha विनोद बिहारी के पास जो गौरांग महाप्रभु है वो अभय ने डोनेट किया था डीटीज के वजह से। इसी के इसीलिए अभय का केशव जी गौड़े मठ में आना जाना रहता था पहले से भी। कई बार गए हैं, कुछ सेवाएं किए हैं, डोनेशन दिए हैं, और केशव महाराज के साथ उनका बहुत अच्छा संबंध था और उन्होंने डीटीज को दिए। आज भी होगा वो डीटीज है, है ना, उस मठ में Prabhupada जी के अभय के द्वारा दी हुई डीटीज है वहाँ। तो पहले से उनका संबंध था। उसके बाद अभय केशव महाराज ने उनको बहुत प्रोत्साहन दिए, नहीं बहुत अच्छा, आप, मैं तो चाहता हूँ, मैं तो आपको पहले से ही बोल रहा हूँ आपको संन्यास लेना है। वही बात रिपीट किए जो उनके गुरु महाराज ने बोले थे और Prabhupada ने जो सपने में देखे थे कि तुम बिना संन्यास लिए तुम्हारा प्रचार का वैल्यू नहीं है। जैसे कई भक्त उदाहरण देते हैं, रिवॉल्वर के बिना अगर गोली किसको हाथ से फेंक दो लगता है क्या, लेकिन रिवॉल्वर में रख के गोली मारो आर पार सीधा। तो तुम संन्यास लिए बिना तुम्हारा प्रचार का वो शक्ति नहीं रहेगा, इसलिए मैं कहता हूँ तुम संन्यास लो। तो ये कहने पर Prabhupada जी को और उत्साह और प्रेरणा आया और फिर वो Mathura केशव जी गौड़े मठ जो आज है वहाँ वो गए। आज के दिन अर्थात उस समय आज का तो अट्ठाईस, आज बीस है, उस दिन था 19 सितंबर, 19 सितंबर 1959, हाँ 17 था। अभी अभी पढ़ के आए हमें स्वरूप स्वरूप Das महाराज 19 लिखते हैं, हाँ 19 लिखते हैं। 19 सितंबर 1959 था वो, उस उस समय का वो भाद्र पूर्णिमा का जो दिन था। तो विश्वरूप महोत्सव तो था ही। तो Prabhupada जी फिर गए, अपने अभय गए। अब देखिए कैसे ससुर महाराज का एकदम, आप तो पढ़े ही हैं, जो अलंकारिक भाषा है। अभय सफ़ेद वस्त्र में एंट्री कर रहे हैं, आप समझ जाइए इसके बाद क्या होगा। अभय सफ़ेद वस्त्र में केशव जी गौड़े मठ में प्रवेश हो रहे हैं और वहाँ 90 साल के उम्र के एक सनातन प्रभु हैं, 90 इयर्स जिनको हो गया है, तो वो भी संन्यास लेने वाले थे। तो दो सन्यासी कैंडिडेट, दो सन्यास वस्त्र का सेट, दो सन्यास दंड, ये सब तैयार था आज के दिन। और बिल्कुल Radha विनोद बिहारी और जो गौरांग महाप्रभु डीटीज के सामने सब तैयारी की गई। मुख्य पुरोहित कौन थे?
नारायण महाराज, जो पुरोहित थे, नारायण महाराज थे, उनके भक्ति प्रज्ञान केशव महाराज के शिष्य थे। तो वो तैयारी की गई है और आसन दो लगाए हैं, ऐसे दो आसन लगाए हुए हैं। तो अभय आए और वो तो पहले से ही स्नान शुद्धि वगैरह कर किए थे। और फिर उनके जो गुरु भाई हैं सनातन प्रभु, जिनका नाम क्या हुआ बाद में, मुनि महाराज, मुनि महाराज हुआ, तो वो भी तैयार थे, तो दोनों बैठ गए। और फिर सबसे पहले स्वस्ति वाचन इत्यादि जो भी है, नारायण महाराज ने मंत्र उच्चारण किया, हवन की तैयारी की। और ये सब होने के बाद उनके गुरु महाराज पूज्य भक्ति प्रज्ञान केशव महाराज ने प्रवचन देना शुरू किया। बहुत ही बढ़िया प्रवचन। संन्यास के पहले गुरु महाराज lecture देते हैं, तो उन्होंने lecture दिए, प्रवचन दिए। तो सतस्वरूप Das Goswami महाराज कहते हैं बड़े दुख की बात है, खेद की बात है, इतना भव्य उत्सव था, इतना भव्य उत्सव था, लेकिन भक्त बहुत कम थे, क्योंकि उस समय इतने कोई भक्त भी नहीं थे, दूसरा किसको बताया नहीं गया था, मतलब इतना प्रचार नहीं किया गया था। इमेजिन कीजिए, आने वाले पीढ़ियों में, सदियों में इतने बड़े इंटरनेशनल सोसाइटी के फाउंडर आचार्य के संन्यास सेरेमनी में कितने भक्त हैं, गिने चुने। अगर होता, हमको पता होता तो भीड़ उमड़ जाती है ना। तो खैर उस समय बहुत कम भक्त थे। तो भक्ति प्रज्ञान केशव महाराज ने बहुत सुंदर प्रवचन दिया, दिव्य प्रवचन दिए। प्रवचन देने के बाद तुरंत उन्होंने अभय को इंडिकेट किए, अभय आप बोलिए। तो महाराज लिखते हैं, सतस्वरूप महाराज, उस सभा में जितने भी थोड़े बहुत भक्त थे वो सबके सब मोस्टली 99% केवल केशव महाराज को छोड़ के किसी को इतना अंग्रेजी नहीं आता था, कोई इंग्लिश स्पीकिंग नहीं थे इतने, मोस्टली बंगाली और हिंदी। और भक्ति प्रज्ञान केशव महाराज तो जानते ही थे, तो अभय ने इंग्लिश में प्रवचन दिया। <laughs> इमेजिन, संन्यास के समय पहला lecture, जस्ट वाइल टेकिंग संन्यास, पहला lecture Prabhupada जी ने अंग्रेजी में दिए। मैंने पहले केशव महाराज ने दिए, उसके बाद उन्होंने इंडिकेट किया, तो अभय ने lecture दिया, तो वो अंग्रेजी में था। वो बहुत सुंदर, उन्होंने जो भी आधा पौना घंटा वो क्लास दिए, बहुत सुंदर प्रवचन देने के बाद फिर भक्ति प्रज्ञान केशव महाराज ने नामकरण किया। तो उन्होंने इनको महामुनि महाराज नाम दिए और अभय चरणारविंद Das जो भी कहीं अधिकारी जो भी थे पहले, फिर उन्होंने कहा अभय चरणारविंद भक्ति वेदांत स्वामी महाराज, भक्ति वेदांत स्वामी महाराज के टाइटल दिए। अभय चरणारविंद भक्ति वेदांत स्वामी महाराज की। तब तक श्रील प्रभुपाद नहीं हुए थे, केवल भक्ति वेदांत स्वामी महाराज इतने नाम से प्रसिद्ध थे। तो प्रभु भक्ति वेदांत स्वामी महाराज के गॉड ब्रदर अकिंचन कृष्णदास बाबाजी महाराज वहाँ उपस्थित थे और बहुत सुंदर कीर्तनिया थे। तो अकिंचन कृष्णदास बाबाजी महाराज सुंदर कीर्तन करते थे और अभय उनको बार बार उकसाते थे, बोले कीर्तन कीजिए, जरूर कीर्तन और कीजिए, ऐसे कहते थे। तो अकिंचन कृष्णदास बाबाजी महाराज वो सेरेमनी में, संन्यास सेरेमनी में कीर्तन करते थे। फिर संन्यास हुआ, संन्यास उत्सव होने के बाद फिर वो अपने संन्यास गुरु को प्रणाम किए और उस समय तक, उस समय तक 1959 तक कैमरा भी आ गया था, है ना सूरज बाबू, कैमरा मैन, कैमरा आ गया था ब्लैक एंड वाइट। तो भक्ति प्रज्ञान केशव महाराज बीच में बैठे और मुनि महाराज और भक्ति वेदांत स्वामी महाराज बगल में खड़े हुए। देखे ना वो फोटो, तो फोटो खींचा गया, बहुत ही सुप्रसिद्ध और स्मरणीय फोटो है वो। भक्ति वेदांत स्वामी महाराज ने संन्यास लिया था, तो वो संन्यास को वो फोटो लिए, संन्यास ग्रहण किए। उस, उसके बाद भक्ति प्रज्ञान केशव महाराज ने कहा कि भक्ति वेदांत स्वामी महाराज अभी आप सर्वत्र जाके प्रचार कीजिए, अब जहाँ भी आपको इच्छा लगे सब जगह जाके प्रचार कीजिए, यही आपका उद्देश्य है और आपके गुरु महाराज, हमारे गुरु महाराज ये चाहते हैं आपसे। तो उन्होंने फिर वहाँ थे। उसके बाद फिर अगले दिन भक्ति प्रज्ञान केशव महाराज के कुछ ब्रह्मचारी शिष्यों को लेके अगले ही दिन मिशन में लग गए। कहाँ? झांसी, कानपुर, ग्वालियर, आगरा, Mathura. ये ट्रिप था भक्ति वेदांत स्वामी महाराज का आफ्टर टेकिंग संन्यास, फर्स्ट प्रीचिंग ट्रिप। ये पूरे इलाके को एक एक दिन करके वो टच किए और थोड़ा सा ब्रह्मचारी शिष्य उनके साथ थे, ऐसे करके वो प्रचार कर, करने लगे और थोड़ा दिन प्रचार करके फिर वो vrindavan आ गए थे। तो ये आज का दिन है संन्यास उत्सव, आज के दिन Prabhupada जी ने संन्यास लिया था। लेकिन साथ ही साथ एक घटना मैं ये कह के विराम देता हूँ, क्योंकि फिर Bhagavad की आरती और पूजा होगा। तो अभय चरणारविंद भक्ति वेदांत स्वामी महाराज, आप Prabhupada जी के लेटर में देखिए सिग्नेचर जो है, साइन, किसको याद है क्या साइन करते हैं? नॉट Prabhupada, ऐसी भक्ति वेदांत स्वामी, ठीक है ना। तो मायापुर में जब कुछ ऐसे भूमि पूजन हो रहा था और Prabhupada जी के अनेक गॉड ब्रदर आए थे, Prabhupada जी ने न्योता दिया था, विरोध तो बहुत होता था लेकिन Prabhupada जी ने सबको न्योता दिया था। बहुत बात की बात है जब विदेशी शिष्य लोग हो गए और मायापुर में जाते थे तो सब पूजन हुआ, बहुत बड़ा उत्सव हुआ, भूमि पूजन ऐसा कुछ तो उत्सव हुआ। उत्सव होने के बाद प्रसाद लेने के लिए सब बैठे, प्रसाद लेने के लिए सब बैठे तो मालती माता जी और कोई उनके शिष्या Prabhupada जी के लिए कुकिंग करते थे किचन में, और बाकी उनके गॉड ब्रदर्स के लिए भी ऐसे। तो प्रसाद लेने से पहले प्रसाद लेने से पहले जब ऐसे बैठे थे तब कुछ गॉड ब्रदर जो थे उनका आक्षेप हुआ कि भक्ति वेदांत स्वामी महाराज आपने हमारे गुरु महाराज के टाइटल क्यों लिया, ये जो टाइटल है हमारे गुरु महाराज के लिए है, आपने ये उपाधि क्यों लिया। एक समझ सकते हैं कि इंटरनेशनल सोसाइटी के फाउंडर आचार्य और मायापुर मंदिर में अभी जा गए हैं और सब कुछ हो गया है और इतने बड़े उत्सव में उनके गॉड ब्रदर्स का आक्षेप है। फिर उसके बाद ये सब जब पूछने लगे, बातचीत होने लगे, सब नहीं, उसमें से एक दो थे कुछ ऐसे पूछे वो, तो तब तक क्या हुआ, मालती माता जी, जहाँ तक मुझे याद आ रहा है मालती माता जी, क्योंकि ये मैंने सुना देवी शक्ति माता जी से Vrindavan में, वो Prabhupada जी के लिए कुछ भोग बना के सब ला ला रहे थे सब, एक एक Prabhupada जी के गॉड ब्रदर बैठे हैं, सब लोग बैठे हैं तो ला रहे थे। तो Prabhupada जी ने कहा, Malati tell my secretary to get the letter, letter head. तो मेरे लेटर हेड जो है वो मंगा के लाइए। तो उन्होंने सेक्रेटरी से लाया और उन्होंने काफ़ी सारे दिखाए, आप सबको मैं दिखा रहा हूँ। इस लेटर में कहाँ भी मैंने Prabhupada जी कह के लिखा है तो देखिए ज़रा, मेरा हमेशा यही रहता है जो मेरा गुरु महाराज और मेरे संन्यास गुरु ने, your ever well wisher A C Bhakti Vedanta Swami, not Prabhupada. तो उन्होंने कहा कि मैंने कभी ऐसा अपने से Prabhupada करके टाइटल नहीं दिया। लेकिन फिर बात तो वही हुआ ना कि लेटर हेड में फाउंडर आचार्य इंटरनेशनल सोसाइटी के तो स्वामी Prabhupada तो है ना। फिर उन्होंने एक्सप्लेन किया कि पहली बात तो है कि मैं Prabhupada करके नहीं लिखता हूँ, सबसे पहली बात है। फिर Prabhupada शब्द का आप सब जानते ही हैं, अर्थ जो है उन्होंने बहुत सुंदर एक्सप्लेन किया कि हम हमारे जो गौड़ीय वैष्णव लाइन में, परंपरा में रूप Goswami Prabhupada, सनातन Goswami Prabhupada, सभी आचार्य जो हैं उन सब Prabhupada ही हैं। और इसी तरह से जितने भी सब महान आचार्य हैं सब Prabhupada हैं। तो मेरे शिष्य लोग श्रद्धा से, सम्मान से अपने गुरु महाराज को उनके कार्य के लिए, उनके उपलब्धि के लिए, समझ रहे हैं ना, उपलब्धि के लिए, उनके सेवा के लिए तो Prabhupada कह के कहते हैं। तो इस तरह से उन्होंने वो उस बात को जस्टिफाई किया। Prabhupada जी ने उस बात को, उस टाइटल को जस्टिफाई किया और उन्होंने कहा कि ऐसा क्यों हुआ है। तो ये एक छोटी सी घटना थी कि ऐसी भक्ति वेदांत स्वामी फिर Prabhupada, और Prabhupada के नाम पर कितना आक्षेप हुआ और Prabhupada ने कैसे उत्तर दिया ऐसे। तो इसलिए आज के दिन बड़ा पवित्र दिन है हमारे लिए कि अभय चरणार भक्ति वेदांत स्वामी ने आज संन्यास लेके जो मिशन शुरू किए, उसके बाद जो उन्होंने अथक प्रयास के बाद इंटरनेशनल सोसाइटी शुरू किए, जिसमें हम लोग आज संश्लिष्ट हैं और उनके चरणाश्रित हैं और उनके पद चिन्हों पे हम चल रहे हैं। हम सबका ये ध्येय होना चाहिए कि परम गुरु श्रील Prabhupada और उन्होंने जो हमें बताए हैं, नियम रास्ते दिए हैं, उसके उस पे चलना। और जैसे पूज्य भक्तिचारु महाराज प्राय कहते हैं, डू नॉट लिव इस्कॉन, अपने दीक्षा के समय कहते थे। तो हमें संस्था में रह के ही सेवा करें, संस्था में पारंपरिक पद्धति से, प्रामाणिकता से, लॉयलिटी होके संस्था में रह के ही सेवा करें। और मुझे बहुत अच्छा लगता है वो पद, Gita Bhagavad Chaitanya चरित प्रेमामृत रस सार, कतना सुंदर सरल करिया के बुझाइते आर, यदि Prabhupada न होइत तबे की होइत, ए जीवन बहित किसे, निताई गौरेर अपार करुणा के दित सकल देशे। पूज्य जयपताका महाराज ने जो लिखे हैं, बहुत सुंदर पद है, इसमें आप सब जानते ही हैं, अलग अलग सुंदर Prabhupada जी को कितना सुंदर गुणगान किए हैं। तो हरे Krishna, धन्यवाद। श्री श्रीमद ए सी भक्ति वेदांत स्वामी श्रील प्रभुपाद संन्यास महोत्सव की, जगत गुरु श्रील प्रभुपाद की, निताई गौर प्रेमानंदे हरि बोल।